भाग्य इटलू नबडू छे, पचास साइट वरस्नो मलेलू आ जीवन, अती दुरलब छे, आ मनुष्य जीवन वारं वार मलतू नथी, छता एननो उपियोग आपने क्या करिये छे, खावा पीवा उंगवा, व्यास देव कहे छे, आहार निद्रा भै मैतो नम्च, सामान्य एतत पशुभेर नराणा, आ अमूल्य मनुष्य जीवन छे, भागवत कहे छे, दुरलब हम मानुषम जन्वा, आ जीवन दुरलब छे, तदपी अर्थम अद्रुवम, अन्ने दुरलब छे न पाचुट, क्यारे नश्ट थाई जानो नखी ने थी, मानो मनुष्य जीवन मल पड़ी तो क्यो, पड़ा वयू क्यारे जाहे, तो क्यानो कोई भरोसों ने थी, छता, आपड़े आ अराम थी हैं या टाइम पास करिये थी, कोई चिनता न थी, क्यारे कोई ने जैनी पूछता न थी, विदान्त सुत्र कहे छे, अथा तो ब्रह्म जिग्यासा, मनुष्य ज जीवन मले, एने सवती पहला जिग्यासा कर वी जोगे, पहली जिग्यासा शोंचे, वो कोण शोंचे, वो जगत्मा शा माटे आयोचे, मारे कोई दुख जोतू न थी, छता आ जगत्मा दुख आवे चे, जो हरेक व्यत्ती मंदिरों मा साधू पासे जेन एक प्रार्था न आओ जो जोगत्मा जगत्मा, जोरू ऑचिंग्यासा शोंचे, वो कोई दुख दुख मांगे चे, जो जो एक मांड़ों मांगे, यो जो एक जोरू जो से जोगत्मा दुख सामाटे. आजी बदा प्रश्णों चे नूँ अनो उत्तर प्राप्त करवा माटे आजीवन माड़ुचुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु ुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु दू करने कोई कष्ट न थे एन एटलो जानन्द छे इगटर माई ते इमल खावा माई ते समान सोख छे समान एतत पशोविर नराणाम एटले व्यास देव केच जो खाई पीन मजाज करवी होई तो आपड़ा माने पशोवों मा कोई अंतर न थे आब दो ये खर्खूँ छे पड़ मनुष्य काईक विशेश जे चोर्यासी लाख प्रकारना शरीरो नी जरजा शास्त्रों मा छे एमा मनुष्यने सवती स्रेष्ट केवा मागर शे शामाटे आम तो खावू पीवू उंगुवू मनुष्यों मा थाई पशो बेई समान छे पड़ पशुवो थी मनुष्य अलग केम छे तो एनो उत्तर महाभारत आपे छे धर्मों ही एको अधिक विशेश जे मनुष्यों नी अंदर छे ने धर्म एक एक्स्टा फिचर से पशुवा नो है अच्या आपडे मुक्ति ना विशेई मा जिग्यासा करी शक्ये आइथी मुक्त थावू छे कोई पशु कुत्रों क्यारे नहीं के हूं कुत्रों केम तमें बदा एसी वाड़ा प्लेट मारियो कि नती थावू छता मने दूख आवे छक्ये आजे ग्यासा मनुष्य शरीर मा थाई आ मनुष्य सिवाई जिटला पण शरीरों छे इक्यारे प्रश्ण नहीं करे इटला माटे आ जीवन जे छने इचोर्यासी लाग शरीरों मा सवती श्रेष्ट छे अने भगवान ना पचातका कृपा थाईगे छे महम जीले। अने मनुष्य जीवन माले। अने मनुष्य बढ़िया पछी जो भगवान नी भग्ती प्राप्त थाई तो समझी लोग 20 पचातका कृपा थाईगे। 100 का कृपा मलीगे छे। कोने ? तो कैसे जीए आ संसरम भजन करे छे इंए? आ सोट अका भगवान नो क्रिपा पात्र भेकती चे अन खाई पिन उंगवा मा जेना जीवन नश्ट थाई रहाँ चे अने आ वर्दान नाश करी रहाँ चे अने उपनिश्दों के चे चे के विरिते थाई कोई व्यक्तिनु मृत्यू थाई सवती पेला एनो जन्म जलचर योनिव मा थाई पाणी ना शरीरो जलजा नवलक्षाणी नवलाग प्रकार ना शरीरो पाणी मा रेवा वालाँ था मृत्यु पछी पेलो शरीर जे मले करम अनुसार इजलचर्यो निवों मावे अने त्याँ थी उपर स्थावरे लक्ष विशंती वीशलाग प्रकार नी वनस्पतिवना शरीरो चे त्यार पछी यहनो जन्मत शे वरिक्षोना शरीरो माँ यहमा प्रकार चे वीशलाग वेराइ क्रिमी अचे क्रिमी माने जीव जन्तु वनस्पत प्रकार नां शरीरो चे वरिक्षोना श्रीरो इपक्षिवना शरीर मा जाशे एना थी उपर उतक्रांती थाशे 30 लाख पशुवना शरीर थाशे 30 लक्षाणी पशव इपशुवना शरीर मा उतक्रांती थाशे अन्ने त्यार पची 4 लक्षाणी मानव चार लाख प्रकारना मनुष्यना शरीरों चे अब बेद मार्ग उपर चालवा वालाउजे धर्म छे एवा सनातन धर्मने मानवाला परिवारमा जन्म छाए त्यारे मोक्तिनो आउसर मले अने आजे जलचर्थी लाइन मनुष्यों निसो दिनी जे उतकरांती छे एक चक्करने पूरू करवामा एक अंदाज शास्त्र लगावे छे ओच्छामा ओच्छा सवा बे करोड वरस्ताया प्रुथ्विल त्यारे एक वार मनुष्य बनवा नाउसर मले अने अमाई जो भजन नो करे मृत्यु आवता सुधिमा पोतानी मुक्तिनो उपाई नो करे भरिथी पाच्वाए मालागे आदी संक्राचारिय कहे छे पुनर अपी जनननम पुनर अपी मरणम पुनर अपी जनननी जठरे शायननम पुन माताना गरव मावश आसमस्य आज अवे विचार करो एक जीवन अनी क्यारे पुरू थाई जायनू कोई ने कल नो जे एक शलोक हतो ने काल व्याल मुखक ग्रास तरास ने राश हेत वे ने काल ना कोलया बनीन बैठाची आपण काल आपने बताने गली रिओ छे मांनी लेव अपणा वीच वरस ते आपड़े वीच वरस काल गली रिओ से आपण आने आपड़ी मुर्खतास काल कर जयम जयम आपण रिगळी लें यहमें आपणे खूस थाई पच्ची वरानों थाइगो, हवे हुँ थाइगो पच्ची नो, तु थो नथी यो, पच्ची जे ग्या चे ने, पाचा ने थी आवाना क्या रहे, अन्थो यहनी आपड़े उजवनी करिये, हैपी बड़े, बड़े जे उजवे चे ने, बद्धा मूर्ख चे, कैम, अमुल्य करोड ने, अर्मो रुप्या आपता जे, समय पाचो नो, मलै, जीवन माथी वयो जो, यहनो, आनन्द मनावो, इदीवसे तो, रोवो जोई, कि जीवन माथी, वीश्वरस, पच्चीश्वरस, त्रिश्वरस वया ग्या, पड़े अजी सुधी, भजन्ना मार्ग मा एक डगलू, मांडू, रडवानो दीवसे, अन्ते दी, आपड़ आनन्द मनावे, अवे क्यो, व्यास देवेजे लख्यो चे, क्या, कलयो गवाला मंद भाग्यना चे, हाचो चे, खोटू चे, जीवा रडवू जोई, निया आनन्द उत्सव मनावाजे, अनि जीवास्त और रडवाजनी जग्या, सत्संग चे, अन्न गोईने क्यों आलो, सत्संग में, इह आपड़ ने नो भावे, क्या, करना के अनन्त जन्न मो थी माया ना खोलाम बेठो चे, एकले माया रे भावी बगवान मा भावतु लाजिए, अन्न आमाई बुद्धी लगाडे पाचे, अब इबदी वातो होई, मर्या पशी कोणे जोयू सुँँ थाई चाते तमने खबर नथी येटले बदू नो होई कारण के प्रश्ण उठावा माद आपने एक्सपर्ट चिये जाओ नो होई न सत्संग माद इले प्रश्ण करे क्या बदी वातो करेक मर्या पशी आम थाइन तेम थाइन जोयू कोणे ही कोण जोवागी होई, कोई ग्याई पासाधाईवा नथी अब ता तर्क करेच बले तमे नथी जोयू अपड़ शास्त्र तो कहेचे तो एमा तर्क आउशे पाचे शास्त्र को के लखी नाख्याशे रोषी मुनी ओत नवरा जेता पहला ही के अनके धंदो आनके धंदो जानें के अपने सीख्या जेता पहला बद धन नवराय जेती, हाव, नेट शास्त्र उपर प्रश्ण जो आ मनुष्य जीवन प्रारंब थायोचे जारतिया सुरुष्टी नो प्रारंब थायोचे आनी पहला बेद आईवाचे, शास्त्र पहला आईवाचे अनी शास्त्र अनुशारा जगतनी रचना थाईचे शास्त्र अनुशारा प्रकृती चालेचे अनि शास्त्रज मनुष्य जीवन नू मैन्योल छे तमें कथावों मा गणीवारी सामिल हो छे के भगवान विश्णु थी ब्रह्माजी नू प्रागट्टे थे अने ब्रह्माजी जारे कमळ उपर प्रागट्टे थे अने तो ब्रह्माजी ने कोई ख्याल नो तो अने ब्रह्माजी ने बे अक्षर साम्बल्या त और प्रागट्ट ने ब्रह्माजी तपस्या करवा बेशे गया तपस्या करवा माटे बेठा अन्य एणी तपस्या थी परसंद थाई अन्य भगवा ने या जै तेने ब्रह्म रदाईबा अधी कवए इब्रह्मा जीमा रदईमा चारे वेदोनु ग्णान प्रगट कराईब यहनो आर्ट सास्थर पहला है अनि वेदोनु ग्णान ब्रह्माजीना रदैमा प्रकट करावी अनि पछी भगवा नकी दू क्या वेद मा जे प्रमाणे लख्योच अनि प्रमाणे सुरुष्टिनी रचना करू अनि ब्रह्मा जे जे आखु जगत बनाई वोच अने इक्या शास्त्रना अधारे बने चे अनि गला माटे वेद जे छे नई प्रम प्रमाणा चे अनि उपर कोई प्रश्ण उठावानो अर्थज नथी कोई नो कैशा के क्या वेद खोटा चे वेद नई वेद थी लएन बगवत गीता सुधी जेटलू पन शास्त्र चे आमाँ थी कोई एक श्लोक ने पण आज सुधी कोई असत्य सिद्ध करी शक्यो ना थी एक सिंपल प्रमाण तमने आपो कालेज ये श्लोक थी आपड़े शरुवात करी थी जातस्य ही द्रोर मृत्यो द्रोवम जन्म मृतस्य चे जे जन्म लेचे अनु मृत्यो ने मृत्यो चे अनो जन्म गीता माला लख्यो चे 5000 बर्ष पहला कुरुक शित्र नी युद्ध भोमी उपर भगवाना श्लोक बोलेआ आज ये पणना लागू पड़ेच जे जन्म लेचे अनु मृत्यो थाईच आँ मनुष्य माट्य न दिखालियो दुनिया ना कोई पण पदार्थु पर आश्लोक लागो पड़ो आँ स्पीकर अमुख समय प्याला नोतु पचे कंपनी माला ये बनना आईवो अनमुख समय पचे आँ नही वाई जेनो जेनो जन्म एटले के जेनी उत्पत्ती छे एनो नास निशिद्धावनास कान क्या वैदिक गिनान जे छे ने एक विज्ञान छे एक परफेक्ट साइन्स हे परण आपड़ी समझ नो होई ने आपड़ी बुद्धियान नो पकड़ी एक ती होई एटले आपड़ी अन्दश्रद्धानो टाइटल लगा विदी काले एक आपड़े वाद करी का आईथी पाणी नाकी विदमर खेदरे तोड़ू पोगे तो इक तम्याई पूषडे पाणी नाको निया पहुँचे तम्याई एक उन्मा पैसा नाको दुनियामा गमी एटियम में निकलता वगर वायर निकलता मनुष्वनी रचनाशन तो इमनुष्वना मगजने इबुद्धी ने जेने बनावी छे इब भगवान नीरचनाई विने वे तम्याई का याँ पो यह न्या पहुँचे शोलागे ज़े पन आश्चरिय शुझे कबर प्रश्ण शास्त्र उपर उट्षे विज्ञान उपर नथी उट्था क्या रह अच्छा डार्विन नावनोंग विज्ञानी कातो आने एक सिद्धान दाएपो के बैमनुष्यो जेचे ने वाइंदरामाए थाएवा कोई विज्ञान ने प्रश्ण करवा गयुख साबित करो भणी तोली दू आपड़े कि मनुष्यों जेचे वांद्रामाई थाईवा अवान साबित करो आलो वांद्रामाई थ्माना लावो थिया विगनान नियेवी एक नहीं हजारो थियरियो चे जने आई थे उखोटी सिद्ध गरिशो पन आपड़े त्यां प्रस्ण देच उठावता क्यम कानके मैंड माँ फिट थाई जेचे कि पस्चिम वाला जेकाई के नि बदो ओके जोई तमें विचारतो करो कि आपड़े यम क्या वुक वांद्रामाई थे माना आईवा आतो आपड़ा पुर्वजोन गाल्यू देवा जेचे आनो मतले बीथ्योक आपड़ा पुर्वजो बाइंद्रा आता पाचायमा गर्व लेज आपड़े भागवद्शों केज मनुष्योनी उत्पत्ती मनुमाराथ्थी थाईचे मैथोनी सुरष्टी मा ब्रह्मा जीथी मनुवने शत्रुपानो जन्म थाईओ आने त्यां थी जे सुरष्टी नो प्रारंब थाईओ इचे मनुष्य आपणने मनुष्य एटले केवाम आवे छे करण के आपड़े मनुमाराथ्णी संतांची निया आपड़े प्रश्ण करेद नई आ शास्त्र कौणे लेख्यो तो के इप्रमाण नथी पड़ विग्नान नी पूस्त कौणे लखी छे एणू प्रमाण छे नथी तोई मानली दून वाईंदर में थाईवाचे आजो अनाखा समाजनी अंदरा फ्यालाईएओ के मनुष्य आने साबीती छे आने कोई तरकना अधार उपरपणा सिद्धान सत्य नती छाता मानियेचे आ मंद भागियेचे जया आपडू आत्म कल्याण थाईवु छे इश्रेह मा आपणने संका छे अने जया संकाना अधारे कोई थियरी वोवी थाईचे यह मा आपणने विश्वास छे इटले व्यास देव कहाचे आ कल्योग मा वड़ा चाने आ मंद भागियेचे भागिना न बढ़ाचे पोतानू कल्याण छोड़ी अने जे नरक लई जावावाली वस्तो होचे एमा विश्वास आ मंद भागियेचे इटला माटे भागियेचे वो भीश्वाई छे जो शास्त्रों मा गणिबदी वातो छे विनान योग छे ध्यान योग छे भागियेचे पन स्रेश्ट जे छे ने इबगवाननी भागियेचे आने कल्ना सत्र मा आपड़े चर्चाही करियादा कि इबगती जेनाथी बगवानने प्रसन करिशकाई भक्तिना जीवनमा दूखायू अन्य इदूखनो निवाराण करवा माटे नारद मुनी एक उपाय करयो अन्य इउपायना फळस्वरूप साथ दिवस सप्तह भागवतनो आयोजन थयू गंगाजीना तटूपर अन्य भागवतनी सुन्दर महीमा सनकादी को एक वरणन करी कि आ संसारमा एवू कोई पाप न थी जे पाप आ भागवतनी नष्ट न थाए कोई पड असद गतीने प्राप्त थाएलो जीव कोई पड दुखी थाएलो जीव एना सुख न उपाई जे चाने इश्रीमद भागवत छे इला माटे जीवनमा जारे जारे भागवत कथा जो भागवतनो अर्थ थाए भागवानना भागवानना दिप्य चरित्र भागवाननी दिप्य कथाओ आने श्रवन करवाननो लब जीवनमा क्यारे इमळैने तो समझेले उँके अना थी श्रेष्ठ समय अपड़ा जीवनमा भी जो कोई न थी मनुष्य ना कोई व्यत्ति निधा है पूछो के तमारा जीवननो सवती श्रेष्ठ समय कहई होचे तो बोले जे समय मा हरी कथा प्राप्त थाई बगवान नाम किरतन करवान आउसर प्राप्त थाई आनती स्रेश्ट समय भी जो कोई नथी